नमस्कार दोस्तों, Indian mother kitchen recipe में आपका स्वागत है। Welcome back to Indian mother kitchen recipes. और मैं आज आपके सामने लेकर आई हूँ एक नई वीडियो के साथ, क्योंकि अब तक आप मेरी कुकिंग की न्यू न्यू वीडियो देखकर बोर हो गए होंगे, जिसकी वजह से मेरे वीडियो पर फुल वॉच टाइम भी नहीं आ रहा है। सो आज मैंने थोड़ा सा चेंज कर दिया है। तो आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ अपने छोटे से किचन का छोटा सा व्यू, छोटा सा किचन टूर। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी कहीं पे भी कोई गलती नज़र आए, मेरे वीडियो में कहीं पे भी मेरे से कहीं पे भी कोई गलती हो जाए या मेरे किचन में कहीं पे आपको कोई मिस्टेक दिखाई दे, तो प्लीज़ उसे ठीक करने की मेरी करने में मेरी मदद कीजिएगा और मेरे वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो चलो चलते हैं मेरे किचन की तरफ, छोटे से किचन का छोटा सा टूर। तो ये है मेरे किचन का फ्रंट दरवाज़ा, जो अभी अनकम्प्लीट है, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से ये अनकम्प्लीट रह गया है। टाइल्स वगैरह इसमें अभी लगनी बाकी हैं। और सबसे पहले मैंने डाला हुआ है डोरमेट, यानी कि मैं किचन में हमेशा एक पायदान रखती हूँ, क्योंकि जो सिंक एरिया होता है वहाँ पे पानी वगैरह हमेशा गिरता ही रहता है, जिससे कि वो हम आसानी से पानी को सोख लेता है। और उसके साथ में ही पड़ा हुआ है एक पटड़ा। तो अब हम आते हैं मेन पॉइंट पर। ये जो मेरा किचन टूर है ये सुबह मॉर्निंग का है, क्योंकि रात को ही मैं किचन की सफाई करके ही सोती हूँ। और कुछ बर्तन होते हैं चाय सॉरी दूध के या पानी के, सिर्फ वही रह जाते हैं जिन्हें मैं सुबह लाकर सिंक में डाल देती हूँ। और ये है मेरा बर्तनों का स्टैंड। और ये जो मेरी वीडियो है ये सुबह मॉर्निंग की है और मैं आज आपको सुबह सुबह में ही वीडियो शूट करके दिखा रही हूँ कि सुबह मॉर्निंग में जब हम उठते हैं, अगर हम रात को अपना किचन साफ़ करके सोते हैं तो सुबह हमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती किचन में काम करते टाइम। और ये है मेरा सिंक एरिया, जिसमें कुछ रात के दूध के और पानी के बर्तन पड़े हुए हैं। जस्ट उसके ऊपर ही है बर्तन साफ़ करने वाले कुछ आइटम, जैसे कि लिक्विड लिक्विड यानी कि मैं लिक्विड से ही बर्तन धोती हूँ, और बोतल साफ़ करने वाला ब्रश और एक कपड़ा हैंग किया हुआ है मैंने टाइल साफ़ करने के लिए। और ये है स्टैंड, जिस पे मैंने जो जब मैं बर्तन धोती हूँ तो मैं इसके ऊपर ही बर्तन रख देती हूँ धो करके। ये थोड़ा सा जंगी हो रहा है गीला हो करके। और उसके जस्ट साइड में ही लगाया हुआ है मैंने स्पून स्टैंड, जिस पे मैं छलनी वगैरह, ढक्कन ये सब आसानी से हैंग कर लेती हूँ। और स्पून स्टैंड के साथ ही मैंने एक स्टैंड और लगाया हुआ है एक स्लैब का, जिसके ऊपर मैंने चीनी के कुछ बर्तन, कांच के बर्तन रखे हुए हैं और बच्चों की पहुंच से दूर हैं ये, इसलिए मैंने इनको इधर रखा हुआ है। देखिए मैं आपको फिर से दिखाती हूँ कि कैसे मैंने अपने किचन में सामान को सेट करके रखा हुआ है। और ये है वाइट कलर का स्टैंड जिस पे मैंने कुछ मग, कॉफ़ी मग, चाय मग रखे हुए हैं और जस्ट उसके नीचे मैंने गिलास रखे हुए हैं। और ये है मल्टीपर्पज़ स्टैंड जिसमें चाकू, छुरी, स्पून्स और कुछ ऐसे रसोई में काम आने वाले आइटम जिसमें मैंने स्टैंड करके रखे हुए हैं। और मैं आपको फिर से दिखाती हूँ कि कैसे मैंने मग और ये सब चीज़ें रखी हुई हैं। और इस वाइट स्टैंड को मैंने ऑनलाइन ही मंगवाया था। और जस्ट इससे थोड़ा सा आगे मैंने कॉर्नर में एक सेल्फ लगाई हुई है, ये स्टील की रेक है जिसमें मैंने किचन के यानी कि किचन कुकिंग में जो भी सामान हमें ज़रूरत होती है वो सभी डब्बे मैंने इसी रेक में लगाए हुए हैं। और ये सभी डब्बे मुझे आसानी से यहाँ से मिल जाते हैं। और सबसे नीचे मैंने नमक का डब्बा रखा हुआ है जिसकी वीडियो मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। और ये है मेरा कुकिंग एरिया जिसमें मैं, मैं हमेशा आपके सामने नई नई स्वीट्स की डिश बना करके आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। और जस्ट उसके सामने ही रखी हुई है मैंने सेवइयाँ, जो कि मैं अब बनाने वाली हूँ सुबह में बच्चों के लिए। और थोड़ा सा ऊपर जाकर ये है बड़ी सी स्लैब जिस पे मैंने सभी कम यूज़ होने वाले सामान रखे हुए हैं, क्योंकि इन ये जितने भी बर्तन रखे हुए हैं उनका इस्तेमाल मुझे कभी-कभी ही करना होता है, इसलिए मैंने ये ऊपर रखे हुए हैं। और ये है मसालादानी जिसका मैं रोज़ ही इस्तेमाल करती हूँ। और उससे आगे डोली और दो डब्बे रखे हुए हैं जिसमें मैंने चीनी, चावल और दाल भर करके रखी हुई हैं। और फिर आ जाते हैं हम वापस गैस की तरफ। और यहाँ से है खिड़की जिसमें कोई दरवाज़ा वगैरह नहीं है, ये खुली ओपन खिड़की है। बाहर की तरफ डाइनिंग टेबल लगी हुई है और मेरी बेटी है वो मुझे देखकर मुस्कुरा रही है। और हम फिर आ जाते हैं वापस किचन की तरफ और मैं आपको फिर से दिखाती हूँ पूरा कैमरा दिखाकर, पूरे किचन में घुमाकर कि कैसे मैंने पूरी रसोई को सजाया यानी कि सेट किया हुआ है। और फिर मैं आप, आपको दिखाती हूँ बिल्कुल स्टार्टिंग से जो मिस हो गया था, ये है फ़िल्टर। और फ़िल्टर के साथ ही ये कुछ नॉन स्टिकी बर्तन टंगे हुए हैं। और ये है एप्रन और ये हैंड टावल जिसका मैं रोज़ डेली जैसे बर्तन धोने के बाद हाथ पोंछने के लिए और बर्तन धोते टाइम और रोटी बनाते टाइम एप्रन का इस्तेमाल करती हूँ।
और फ़िल्टर के ऊपर मैंने प्लास्टिक का चॉपर रखा हुआ है, जिसका मैं इस्तेमाल नहीं करती हूँ। और ये डब्बे में मेरे हस्बैंड का एफ फ्रेश रखा हुआ है और बैक में सभी बर्तन कटोरी वगैरह लगी हुई हैं और उसके ऊपर ही सभी थाली प्लेट्स वगैरह और जो एक्स्ट्रा चम्मच वगैरह हैं वो सब रखे हुए हैं। और उसके ऊपर तांबे के लोटे और कुछ छोटे छोटे टिफ़िन है और सबसे ऊपर मैंने लगाए हुए हैं स्कूल टिफ़िन और कुछ बड़े बड़े डोने। और फिर ये वही एक्स्ट्रा सामान जो कि कम यूज होता है। और मैं आपको वापस से फिर से दिखाती हूँ पूरी किचन का रिव्यू के ऊपर से लेकर नीचे तक मेरी किचन जो है वो कैसी लगती है। और ये है एल टाइप किचन और ये छः बाई चार है इसका एरिया, अंदर से तो छः बाई चार से ये कम ही है। और अब हम आ जाते हैं, ये देखिए मेरी बेटी आपको हाई करने के लिए आई थी। और अब हम आ जाते हैं नीचे की तरफ। नीचे का एरिया वो है मैंने बिल्कुल खाली रखा हुआ है, कुछ ज़्यादा सामान नहीं रखा हुआ है। और मैं अब आपको दिखाती हूँ कि नीचे सिलेंडर और आटे का टब, और आटे के टब के ऊपर मैंने परात रखी हुई है। मैं धो करके परात को उसके ऊपर ही सेट कर देती हूँ कहीं, क्योंकि मेरे किचन में और कहीं पे जगह नहीं है। और ये है एक ट्रॉली जो मैंने कुछ दिन पहले ऑनलाइन मंगवाई है और ये मुझे बहुत ही सस्ते और रीजनेबल रेट पर आसानी से मिल गई है। और इसमें मैंने जो भी एक्स्ट्रा सामान है बच्चों के खाने का या कुछ भी छोटी मोटी जो भी प्लास्टिक के एक्स्ट्रा डब्बे हैं वो सब मैंने इसमें रखे हुए हैं। और एक तेल की बोतल भी रखी हुई है, ये उसी का पार्ट है। उसमें चा, इसमें चार सेल्फ थी तो उसका एक पार्ट हटाकर मैंने यहाँ पे लगा दिया है, क्योंकि स्लैब मेरी नीची थी तो वहाँ पे चौथा पार्ट नहीं आ रहा था, ऊंची ज़्यादा थी ये सेल्फ, तो इसलिए ये ट्रॉली मैंने एक ऊपर की ट्रॉली हटा करके वहाँ पे स्लैब के ऊपर सेट कर दी, जिसका वहाँ पे बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल हो रहा है। और ये तीन सेल्फ वाली मैंने यहाँ स्लैब के नीचे सेट कर दी है, जो कि बहुत कम से कम जगह घेरती है और सामान भी काफ़ी ज़्यादा इसमें फिट हो गया है। और यह है सिलेंडर जिसके ऊपर एक मैंने लोहे का तवा रखा हुआ है जिसका यूज़ नहीं है। और यह है स्पंज वाइप जिसमें से मैंने एक दो निकाल लिए हैं और बाकी के, के मैंने यहाँ पे रख दिए हैं। और ये है मेरे आटे का टब और उसके ऊपर स्टील की परात रखी हुई है, मैं यहीं पे ही इसे रखती हूँ। और इतना सही मेरा किचन है। और आपको मेरे किचन का जो फर्श है वो थोड़ा मैला मैला गंदा सा दिख रहा होगा, क्योंकि ये किच ये किचन ऐसा ही है। जिन्होंने ये टाइल्स लगाई थी उन्होंने इसे अच्छे से गंदा कर दिया था और मैं इसको कई बार साफ़ कर चुकी हूँ लाइजोल से, हार्पिक से, लेकिन ये ख़राब का ख़राब ही रहता है। मेरे हाथ ख़राब हो गए लेकिन ये ठीक नहीं हुआ। और फिर से हम आ जाते हैं वहीं जहाँ से हम शुरू हुए थे। और मैं अब आपको लेके चलती हूँ ऊपर तक, क्योंकि ये स्टैंड है ये मेरी शादी से पहले का ही यहाँ पे लगा हुआ है।
और मैंने इसे और कहीं पे शिफ्ट नहीं किया। किचन छोटी सी है तो इसलिए इसकी जगह यहीं पर है और दूसरी जगह इसकी कहीं पे जगह नहीं है। और सो फ्रेंड्स, मैं अपना वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ, क्योंकि यहीं तक ही था मेरे छोटे से किचन का छोटा सा किचन टूर। तो आप सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share, comment, subscribe कीजिएगा। और कहीं पे भी मैंने किचन में कोई भी मिस्टेक या कोई कमी रख रखी हो तो प्लीज़ फ्रेंड उसको ठीक करने के लिए मेरी हेल्प कीजिएगा। और फिर मिलेंगे हम नई वीडियो के साथ। Thank you so much, bye bye, take care और देखते रहिए मेरी वीडियो।